येस कारिक्रम को साथ मा उमारी बैंक सबई का लागी सदई का लागी ग्लोबल आयमी बैंक सबई का लागी बैंक पिश्वा सिद्दै अगी बरे दैं मेगा बैंक नेपाल लिमिटेट लक्ष्मी बैंक लक्ष था लक्ष्मी बैंक था संराइज बैंक राइसिंग तु सर्फ हामी संग संगई संग्रीला डेवलोप्मेंट बैंक लिमिटेट स्थाने भी कास को आधार नेकौ एंसरेंस लिमिटेट बीमागर्ण किस्तातिरों नेपाल मई पहिलो बीमायोजना ब्राइमलाइफ इंसरेंस कमपणी लिमिटेट सुरक्षित भाःष्मिट्ड लुम्मिनी जेनरल इंसरेंस कमपणी लिमिट इंसुरें किस्क्ताइज Progressive Finance Limited Our business is to finance yours NIBL Ace Capital, Managing Shares, Managing Investments को तयारी अंतीम चरण मां पुराएगोछ जनगरणा का लागे 40,000 गणक खटाईने बिवागले जनाएगोछ नमस्कार, कारिक्रम अर्थको अर्थको आजको श्रिंखाला मां मां कांग्षा अपाधियाए स्वागत करदाचु आजको कारिक्रम महामे मंत्राले हरूले हरेक महिना कम्तीमा 10% पुजिकत बजेट खर्च गर्णु बरने नेपाली हस्तकला सामागरी को नेरियाद प्रवर्धन मां जोड रपर्यार्चकला नेपाल आउना खुला गरे संगई ब्यवसाई उत्साही लगाएच साथाका थब आर्थिक गतिविदिले रो उपस्तित भाएगा छों आउनुस साजको कारिक्रम सुरु करो अर्था मंत्रालेले पुजिकत खर्च बड़ाउना नया कारे योजना लियाएकु छ मंत्राले हरले हरेक महिना 10 प्रतिशत खर्च गर्णुपने ब्यवस्ता गरियेकु छ मंत्राले का अंसार यो ब्यवस्ता आगामी कार्तिक देखी लागो हुने छ सरकार को पहिलो योजना पुजिकत खर्च बड़ाउनु रहेकु भंदै मंत्राले ले तेशक लागी आवस्तिक सहय गर्न तया रहेकु बताये कुछ चालू आर्थिक बर्चक लागी सरकार ले पुजिकत तर्फ तीन खर्बा अठतर अर्व रुपेयां छुट्टियाये कुछ चालू बागी नुक्याय महेन मुझी भंदै कि अपुजिकत खर्च कर्च बने में बागी नुक्त हैGo ड़ी बने रट पने शॉकनल आवस्तिक तर्फ खर्च करणक मबना हैन्याय काले ... अत्यो गर्ण लाई रेग मैना जें कम दिमें 10 बर्ष आप पुझेत खर्च गर्णा लाई किए 11 बर्ष आर्थमंद्र आलेले तिए 11 बर्ष में 114 प्रिव बिगत कही बर्ष को तत्यां कैं हेडने हो भने कुनेपनी बर्ष लक्षी अंसार पुजिगात बजेट खर्च होना सकेको छाई न चालू आर्थिक बर्ष को हाल समामा एक प्रतिशत मात्र खर्च भायको छा ततकालीन केपी शर्मा ओली नेत्रितो को सरकाली लियाएको अध्यादेश बजेट लाई प्रतिश्थापन गरी बर्तमान सरकाली लियाएको बजेट लाई सही रूपमा कार्णोयन गर्ण अर्थ मंत्री जनार्दन सर्माले केही दिन अगी मात्र ही सबे मंत्राले का सचिभार संग परामर्श समित गर्ण भायको थियो सबे मंत्राले का सचिभार संग परामर्श समित गर्ण भायको थियो सबे मंत्राले का सचिभार समित गर्ण भायको थियो सबे मंत्राले का सचिभार अगा परामर्श मेसा बाया नेपाल का सचिभार की सचिभार दर्ण भायको थियो खोब माँचे जोड दियारा खोब लागाई राचो जुन किसीमले हमले अर्थम्दर लाईचे खुला गर्याचों तेवाबने हमलो आर्थिक गदिवितियरू बढने सोदीच उत्पादान रुब बढने व्याब बढने तेश सबे काराणले गरतार हिजो थुनिये को पनी के वर्षा आड़ा बने वाको काराणले हमले सी साथ बर्षान को ग्रुध हुन्च अस्तो लाग सेगे तेश्तेई पचिल्लो समे आयात मा उच्च मात्रामा ब्रिदी भाईपनी तेश्मा अउधोगी कच्चा पदार्थ बिविन्ना पाट पोर्जा लगायात का बस्तु समेत रहेकाले तेश्ली मुलुक मा पुजी निर्मार मा सगाव पुरियाओने अनुमान चा तेश्ली पन आर्थिक पुजीनेर्मार मा पिविन्सीनेर्मार और अईत बड़ प्रश्यय दीनीलेग्데 दिने गरे चाहें आर्थी कहीन आगोशा, विविना छोट सुविदार दिये गोशा, जले चाहें स्वदेशी उत्पादन गर्चा तिस्तखालको, इंटरपाईज आरलाई, बिजनेश आरलाई, तेले गर्दाखेरी हमें दुईटा हुशा, योड़ा चाहें अईले भईरेक आयात बाट बडि शेव बडि चाहें, अर्थ तंतरला चलाईमें, गरे राखने योड़ा, अर्को जाहें तिव आयात में कचा पधा आर्थ जाहें, को मातरा बडि होश, अ अत्वा तियो पनी हरी राज मामले, तिव बआबाबनी यहां को आंतरी कुद पादन जाहें, प्रस्तूत गरें बजेट समंधी सामागरी अबकपालो प्रेक चीन संग को अंतराष्ट्रिय प्यापारिक नाका रस्वागडी मां हुक एंड्रोप प्रनाली लागोगरने तयारी गरिये को छ रस्वागडी नाका बाठ हुने आयाद बड़ावनो यो प्रनाली लागोगरन लागिये को हो इसते कोरना महामारी का कारण आफनो मुलुक मां फरकन न पायरा नेपाल में रहे का विदेशी नागरेकले आगामे पूष मसान्त सम्म आफना बसाई अवदी लंबावन पाउने ब्यवस्ता अध्यागमन बिवागले करेको छ थाप आर्थिक सामागरी सहित को अबग प्रस्तूती बिजनेस रांड अप मुलुक को तेस्टर प्रमुक नाका को रूपमा रहेको बिराटनगर भन्सार बाट ब्यापार घाटा बरदे गएको छ गत आर्थिक बर्शमा यो भन्सार एक खर्ब बाउन्न अर्ब पचतर करोड रुपया ब्यापार घाटा मा रहेको छ उक्त आवदिमा बिराटनगर भन्सार बाट एक खर्ब उना नब्य अर्ब पचतर करोड को आयाध भायेको छ भने निर्याद शात सिस अर्ब नब्य करोड रुपया बराबर को मात्र भायेको तत्यांक छ यो तपी आर्थिक बर्शमा बिराट नगर नाका बाटा निर्यात पनी नियूना मात्रामा बढ़ेगो तथ्यांकले देखायेको सा बनायको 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 बनायक चो प्रतिशा को लखचे आसे गरेशान। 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 परिटन चेत्रलाई पुराने लएमा फरकावना सरकारली ततकाल रेट जोन बाट हटावना पहल गरन। परने बेवसाई हरु कुशु जाबचे. प्रतिशा को लखचे आसे गरेशान। प्रतिशा को लखचे आसे गरेशान। प्रतिशा को लखचे बेवसाई हरु को दावी छुँ. यस्ते अस्टिल्याले 14 दिन क्वारेंटाइन लाई 7 दिन क्वारेंटेन मा सिमित करने तयारी समेत गरे को सबने COVID-19 संकर्मर का कारण हाल सीडिनी, मेलवर्ण र क्यानवेरा अजे लगडाउन मा रहे का सन सम्यूक्त राष्ट संका महासजिप अנडिनियो गुटरेसली इथोपियामा गोहिरी दियो मानबे संकर भोक्मरी पारे गंबीर चिनता बेक्तगरे का सन सुक्रबार इथुपियाले सम्युक्त राष्ट संका साथ जना अधिकारी हरलाई निस्कासन गरताई दोंद ग्रस्त टिग्रेई छेत्रमा मानविय शह्युक पुर्याउना प्रतिबंत लगायपची महासची गुटेरेसले इथुपियालाई यस्तु निनाय लिने अधिकार नभायको प्रस्ट पार्नभायको हो गुटेरेसले समय में यहाको मानविय संकार सामाधार नभाय इस्तिती नियन्तन बाहिर जाना सकने पनी टिपपणी गरेगाचन लामू गिरह यूद्धा बात तंग्रीदाई गरेको सिरलंकामा खाद्यान्ण संकर डेहा परे कोछ भावी पुस्ताले पनी थप संकट भोगनु परने संकेत, अहिलेको आर्थिक संकटले तेसलाई खाद्दे संकट भनिये पनी यो अबस्तालाई बिग्यहरले आर्थिक विपत्तिको अबस्ता भनेरा ब्याख्या गरे काशन। तालिवान सरकारले भारत संग ब्यवसाईक उडान पुन्ह संचालन करना भारत लाई पत्र पठायको सा। तालिवान ले पंद्र अगस्ट मा सत्ता कपजा गरे पची भारत सरकारले अफगान, इस्तान, संग आफना सबै प्यावसाईक उडान बंद गरे को थियो। गता साता तालिवान ले अरु देश का एरलाइन्स लाई, पनी पिमान इस्तल का समस्या समाधान भाईशके काले उडान पुन्ह सुरू करना आगरह गरे को थियो। हामी संग हस्तकला समंधी सामागरी बाकी नेच, हामी संगे रहन होलाई नेपाली हस्तकला सामागरी निर्याद को प्रचूर संभावना रहेगो छा कोरोनाले 22 साई प्रवावित फईर समस्यामा परेका 22 साई हरूले हस्तकला सामागरी को निर्याद प्रवर्दनमा विसेश जोर दियेका छन एक सामागरी कोरोना कहर का बेला पनी नेपाली हस्तकला सामागरी को निर्यात बड़ेगो छा नेपाल हस्तकला मा संका अन्सार अगिल्लो आर्थिक बर्ष द्येजार सामागरी को निर्यात बड़ेगो हो एक बर्ष अबदिमा हस्तकला को निर्यात 19.121 बड़ेगो छा कार्गो सुलक बिस्तोब्यापी रुपमा बड़ेको भाय पनी नेपाली हस्तकला को माग मा भाय को बड़तरीले निर्यात शकरात्मक देखियेको बताईएको छा अब जर्मनी जापान अब इनोतो रेगूलाई छा वह टेक्स्टाल बेस्मा चाहिए यूराप अम्रो सबसे टॉपमा चाहिए लेए नेपाली हस्तकला का सामगरी निर्यात को परचूर संबावना रहे को छा तर कुरणाले परमपरागत हस्तकला को काम गरदे आएका कदि पहे ब्यवसाई पलायन भाय का चाहिए तेसाईले ब्यवसाईक प्रोचाहन र एस थेत्रकू समस्या समधान गरणू परने संबद्ध ब्यवसाईकू माग चाहिए तेसका लागी सरकारले छुट्टे साखा विस्तार गरी काम गरणू परने उनिहरूले स्विजाय काचन फूर्शर परने कशला बीन चाहिन वाला माग सदे तेही राँचे कि बिविन न परड़कारो अले जुन नेपाल बरी एक्सपोर्ट इंपोर्ट हुंछा तेसंग अस्ताकला तुलना गरेफची तेरेने अफ्यर मनेः अभस्टाश्टा शाखा अवाद्ध शिमें दंदी लागो जिन कारको इश्यू रहे लिने समाधन करचा और यहले डेफनेटली आमरो एजम्सन कीए वाने नेपाल सर्कारले रेविने जेनेदमा यहले थुलो सवय करचा सर्कारले हस्तकलाका सामागरी निर्यात गरने उद्योगिलाई तिन पर्तिशत देखी 5 पर्तिशत समा नगत अनुदान दिने ब्यवस्ता गरेको छा तर कागाजी प्रक्रियार अन्य प्रसासनिक जमेला ले गर्दा सर्कार ले दियेकू नगत अनुदान अधिकांग साले लिना नसकेकू गुनासुचा तर कागाजी प्रक्रियार अन्य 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 प्र काम गरी रहे को जनाये कुछ संग पर्देश्र इस्ताने सरकार संग को सा कारे मा निकट बविश्य में नया काम गरी दुर दराजमा भाय का सीप्र कचा पदार्थको उच्चतम प्रयोगरी उत्पाजन तथा उद्दम सिल्ता विकास गरने महासं को योजना छ अब किया निकार नपाल शंगे सम्न चानाम गय देखिए अमले पुनी बिविन जिल्ला आम आपनों संग्याम पर इस्तार गर्ना माचम तियां पाका स्थानी कच्चा पर्दाथ तयां बाय का स्थोडरू और रस्थानी मैला अल्लाक परिचार्द गरर त्यां को पड़कर अम नेपाली हस्तकला सामागरी को सबी भंदा धेरै माग अमेरिकामा छो तेस्तेई चिन, जर्मनी, जापान, बेलायत, कैनाडा, नेधरलेंज, भारत, लगायत मुलूक मा पनी एसको माग उत्तिकेई रहेको बेवसाई बताऊंचन नमस्कार, स्वागत्षा कारिकरम, अर्थको अर्थमा, आज हमिसागा उन्चा, बेगे प्रोफेशर, दॉक्तर, सथी सिंदे, विल्कम सार्थ, तक है टॉइ था लुगना प्रफे से को बेंगा से लुगन कि प्राइब को अरज मैंने से कर दूथी स्थी हाँ, विल्कम सीथिछाए तक का बढ़ काण बेंने दोगा है इसने प्राइब एक्पार उपना अट ।्वित टेंदे से किते हैं किती प्राथश, इस्थी एल्य प्रिमी सिर्ब ए निए सेर्छ और अ कि अजा कर और रियुक्तिर कंप सेर्ट, अजये लिए अजा विए पितुन, प्राइव प्राविछ तर्मान कर प्राविटी नियुक्तिर कर दाने लगा, राविए वे कोषई सेर्ट ल בחंव प्राविट लून चे WOR कि यह वदेट च पु I had interaction with a number of senior bankers in Nepal and all of them are telling me that you know the agricultural sector that's a silver lining in the whole thing agricultural sector has been doing well but the manufacturing sector has been considerably affected and as Nepal depends upon tourism especially industrial I mean international tourism and the remittances both these areas were considerably affected that's the impact on the overall economy because of the various reliefs and concessions given by the central bank many of those borrowers have been they temporarily they have been given a relief but how long this relief will continue is anybody's guess liquid as well in banking sector it is stops how can we mobilize liquid amount excess liquidity you know central banks played a major role with the you know support of the government that you know excess liquidity extra liquidity was pumped into the financial system various interest rates were brought down and various relief measures were given to the banks you know even if the borrower default in payment of installments the those loans were not considered as non-performing loans so that grace period was given to the borrowers but now with the you know the signs of recovery gradually the banks are withdrawing all those central banks are withdrawing all those concessions and why they are withdrawing the concession because they have a very difficult role to play one on the one hand that to protect the interest of the depositor and they have to ensure the stability of the financial system on the other hand that also they're also concerned about those borrowers who are suffering because of no fault of this because go with COVID is something which was nobody anticipated this sudden impact of COVID so they would like to protect this genuine borrowers at the same time they have to also keep in mind the interest of the depositors and that's why world over now this this temporary reliefs are being withdrawn even the liquidity also is being gradually uh you know uh taken out of the extra liquidity is being taken out of the financial system what is the challenges of now upcoming days COVID has given it a boost that is a digitalization of transactions you know if you visit India uh even roadside vendors nowadays they are accepting uh mobile payments so that is the uh before COVID our digital transactions the the annual growth rate was about 30 32 percent thanks to COVID now it has gone up by more than almost 55 percent is the rate of digitization so COVID has given a boost to this digitization and that's why a lot of fintech companies are now coming in the market and they are providing financial services so bank should be be geared for that you know that the way the type of demands which are coming technological mobile mobile banking is in one part there are so far what has happened and this again is a significant change which is taking place especially banking industry financial services industry should be aware of this that so far our computerization IT application has been only handling of transactions like instead of doing manual transactions check clearing extra it is being uh done by the uh either on the internet or it is being done mobile okay thank you so much sir thank you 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 समय सक्किये को छो मा दागायत हम पूर्ण यूनित ला विदा दिनो होज नमस्कार संगरिला डेवलोप्में बांक लिमिटेट इस्थाने भी कास को आधार Neko Insurance Limited विमागरों किस्तातिरों नेपाल में पहिलो बिमयोजना Prime Life Insurance Company Limited शुरक्षित भविशे Lumini General Insurance Company Limited इस्थाने रिस्थारिट Progressive Finance Limited, Our Business is to Finance Yours NIBL Ace Capital, Managing Shares, Managing Investments